हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaur Classes पर। तो बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है कि बोर्ड एग्जाम के तुरंत बाद आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम होने वाला है सीयूटी। और ऑलरेडी बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सीयूटी की प्रिपरेशन ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, क्योंकि लास्ट ईयर की अगर हम बात करें, लास्ट ईयर और उससे पहले सीयूटी एग्जाम में और बोर्ड एग्जाम में थोड़ा सा गैप था, लेकिन इस बार जो है एनटीए की प्लानिंग है कि गैप ज़्यादा ना दिया जाए, तो इसलिए बच्चे अभी से ही सीयूटी की प्रिपरेशन करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। अब सीयूटी की प्रिपरेशन स्टार्ट करने में और सीबीएसई की प्रिपरेशन करने में अगर हम बेसिकली बात करें कि कंसेप्ट्स वाइज तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है नहीं। जो आप ट्वेल्थ की प्रिपरेशन कर रहे हो वही प्रिपरेशन आपको सीयूटी के लिए भी करनी है, तो कंसेप्ट वाइज तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, जो तैयारी आपकी दोनों हो रही है, ट्वेल्थ की हो रही है साथ साथ सीयूटी की भी हो रही है। लेकिन अगर हम बात करें कि उसके एग्जामिनेशन पैटर्न की, पेपर के पैटर्न की, तो जो सीबीएसई एग्जाम होता है उसमें आपको पेन पेपर होता है, ठीक है। लेकिन जब आप सीयूटी एग्जाम देते हो तो वहाँ पर पेन पेपर टेस्ट नहीं होता है, वहाँ पर आपको सिस्टम पे टेस्ट देना होता है। तो आप सिस्टम पे जब टेस्ट देते हैं तो नेचुरल है कि आप पेन पेपर से टेस्ट दे रहे हो, सिस्टम पे टेस्ट दे रहे हो, दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। तो हमें ज़रूरत होती है कि कुछ ऐसे प्रैक्टिस करने की कि हम सिस्टम के ऊपर ही उसको प्रैक्टिस कर सकें, ताकि हम उसके यूज टू हो जाएं कि सीयूटी एग्जामिनेशन में जो आपको करना है उसको करने के लिए आप पहले से अगर आप यूज टू होंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा उस प्रैक्टिस पेपर्स को करने में। अब सीयूटी के लिए आप जब प्रिपरेशन करोगे तो आपको बुक्स की ज़रूरत तो पड़ती पड़ती है, लेकिन साथ में एक टेस्ट सीरीज़ की भी ज़रूरत पड़ती है जो कि आपको प्रिपेयर करती है कि आप जो सीयूटी का एग्ज़ाम देने वाले हो, जो आपका सिस्टम पे जो टेस्ट होने वाला है, उस एग्ज़ाम को जो आप देने वाले हो उसके लिए आप कितने बेटर प्रिपेयर हो। क्योंकि जो सीयूटी एग्ज़ाम होगा कम्प्लीटली एमसीक्यू टेस्ट होता है। एमसीक्यू टेस्ट में आपको आ, कुछ टाइम लिमिट दिया होता है, सब्जेक्ट वाइज थोड़ा बहुत वेरी करता है, डोमेन का अलग होता है, जनरल का अलग होता है, तो उस वो थोड़ा वेरी करता है। वो जब आपके पास फाइनल एक पूरी गाइडलाइन आ जाएगी ना, फिर उसके अंदर सब कुछ क्लियर होगा कि, कि कौन से एग्जाम के लिए आपको कितना टाइम मिलेगा। लेकिन जो भी एमसीक्यू के आपको लिए टाइम मिलेगा उसको कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन हमें आते हैं और पेन पेपर से जब आप करते हैं तो ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, तो उस चीज़ को शायद आप उस टाइम लिमिट में कर पाएँ। लेकिन जब हम बात करते हैं कि भाई सिस्टम पे आपको टेस्ट देना है तो वहाँ पर आपकी जो स्पीड है उसमें फ़र्क आता है। तो उसके लिए आपको ज़रूरत है एक ऐसी टेस्ट सीरीज़ की जो आपको सिस्टम पे तैयारी करवाए और अच्छे से तैयारी करवाए और उसके अंदर अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी हों। और जैसा कि आपको पता है कि Gaur Classes ने हमेशा कोशिश करी है कि आपकी जो नीड है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए कंटेंट लगातार हम लाते रहें। तो इसी कड़ी में जो सीयूटी की एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन बच्चे कर रहे हैं उनके लिए जो सीयूटी की टेस्ट सीरीज़ है वो Gaur Classes ऐप के ऊपर अवेलेबल है। वहाँ पर जाके आप वो सीयूटी की जो टेस्ट सीरीज़ है वो परचेज कर सकते हैं। अब सीयूटी की टेस्ट सीरीज़ में आपके पास इंग्लिश, मतलब जो लैंग्वेज आप दे रहे हो उसमें इंग्लिश ही है ज़्यादातर के पास, इंग्लिश और General Test, एक टेस्ट सीरीज़ का कॉम्बिनेशन ये है। और दूसरे कॉम्बिनेशन के अंदर आप लैंग्वेज के साथ साथ जो Domain Subjects हैं उनको आप ले सकते हो। और Domain Subjects का मतलब जब आप ये कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए है स्पेशली, तो आप उसमें अगर आप कॉमर्स, कॉमर्स में क्या क्या बिजनेस स्टडी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, अकाउंट्स हो गया, मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स, ये Domain Subject अगर आप देते हो तो उसके लिए टेस्ट सीरीज अलग है। और अगर आप लैंग्वेज और General Test के साथ देते हो तो उसके लिए एक टेस्ट सीरीज अलग है। मैं आपको थोड़ा सा उसका ब्रीफ आइडिया देता हूँ कि उस टेस्ट सीरीज के अंदर क्या और क्यों आपको लेनी चाहिए, क्या आपका फ़ायदा है उसके अंदर। ठीक है, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा Gaur Classes की ऐप के ऊपर। तो ऐप के ऊपर जाएंगे या फिर आप सीधा वेब के थ्रू जा सकते हैं, W W W dot gaur classes dot in. तो हम सीधा वेब पे चलते हैं। तो वेब पे आप जाएंगे तो आपको लॉगिन कर लेना है। पहले मैं इसके जो कोर्स सेक्शन है उस पर जाता हूँ ज़रा, फिर आपको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। तो अब यहाँ पर अगर आपने लॉगिन पहले से कर रखा होगा तो ठीक है, नहीं आए तो आप लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद जब आप कोर्सेज पे जाएंगे, जिस जिसको जो जो कोर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं वो सारे, तो इसमें आप जब जाएंगे लॉगिन करने के बाद नीचे जो कोर्स सेक्शन है इसमें आप जाएंगे तो कोर्स सेक्शन में यहाँ पर आपको दो कोर्स ये दिखाई देंगे, CUET test series language and general test and CUET test series language and domain subject. तो इन टेस्ट सीरीज़ में आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग जो भी आपको कंटेंट यहाँ पर आपको चाहिए उसको आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लो अब मैं एक टेस्ट सीरीज आपको खोल के दिखाता हूँ। यहाँ पर आप जब इसको पर, क्लिक करेंगे, अगर आपको परचेज करना है तो परचेज करने के लिए यहाँ पर आपको जाना है बाय now पे। 600 की ये टेस्ट सीरीज है, प्लस में इंटरनेट हैंडलिंग चार्जेज है, इसमें जीएसटी इंक्लूड नहीं है। ठीक है, तो ये टोटल मिलाकर 616 की आपको पड़ेगी। तो यहाँ पर जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर है क्या क्या, थोड़ा सा मैं आपको वो बता दूं। यहाँ पर आप जब कंटेंट सेक्शन में जाएंगे तो कंटेंट सेक्शन में इसमें आपके पास CUET mock test 2020, इसमें 216 टेस्ट हैं टोटल मिलाकर, तो कम नहीं होते। 216 टेस्ट अगर आपने कर लिए तो भाई बहुत सारे टेस्ट आपके पास हो जाएंगे। देखिए लैंग्वेज सब्जेक्ट है उसके 51 टेस्ट है। साइंस सब्जेक्ट्स में मतलब यहाँ पर मैथमेटिक्स दिया हुआ है आपको, मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स। ठीक है, यहाँ पर मैथमेटिक्स के जो कंटेंट है 69 टेस्ट है। तो यहाँ पर इसके जितने भी टॉपिक्स अभी जो इसके अंदर हैं वो सारे के सारे टॉपिक्स इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, ये सारे टॉपिक्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। उसके बाद अगर आप जो और जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं इसके, उसके लिए आपको जाना है, इसमें जो कॉमर्स सेक्शन होगा, ये तो साइंस सब्जेक्ट हो गया ना, यहाँ कॉमर्स सब्जेक्ट में आप जाएंगे तो इसमें आप इकोनॉमिक्स, बिजनेस स्टडी, अकाउंटेंसी, ये सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, अब मान लो अब इसमें आपको टेस्ट में मतलब क्यों परचेज करना चाहिए, जैसे मान लो एक हम एक टेस्ट यहाँ पर ले लेते हैं जिसमें जो फ्री कंटेंट दिया हुआ है उसको आप अभी एक्सेस कर सकते हो। फ्री कंटेंट जो इसमें है उसको अभी आप एक्सेस कर सकते हो। मान लो एक फ्री कंटेंट हम खोलते हैं, ये जो लॉक्ड है ये आप जब परचेज कर लोगे ये तभी आप एक्सेस कर सकते हो। जैसे ये है, यहाँ पर आएगा अटेम्प्ट टेस्ट, तो एक अटेम्प्ट जो फ्री है उसमें एक अटेम्प्ट अलाउड है, तो आप उसको चेक कर सकते हो कि ये टेस्ट आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। ठीक है, इस तरह से जब आप ये टेस्ट स्टार्ट करोगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे जाना है टेस्ट के लिए, यहाँ पर चेक करना है इसको। उसके बाद फिर अपनी जो लैंग्वेज है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। अच्छा, कह ही रहा है कि choose your default, economics Hindi और इंग्लिश दोनों में होती है आई थिंक, तो इसलिए वो चेक करने को बोल रहा है, तो इंग्लिश हमने यहाँ पर कर लिया, जबकि हिंदी है तो हिंदी कर देना। अब यहाँ पर देखिए ये आपके पास क्वेश्चन आ गया। अब इस क्वेश्चन को आपने रीड करना है, ठीक है। रीड करोगे which of the following economics divided economics into two subsequent branches. अब मेरे को तो पता नहीं है भाई माइक्रो इकोनॉमिक्स मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, मेरे को तो पता नहीं है, ठीक है। मैं ऑप्शन ऐसे ही क्लिक कर देता हूँ भैया कि ये आंसर ए है, ठीक है। ये आंसर हमने यहाँ पर, अगर आपको चेक अपना आंसर चेंज करना है तो क्लियर रिस्पॉन्स करके फिर अपना आंसर आप दे दो, दे दो यहाँ पर। और या फिर आपको यहाँ पर अभी आपको लग रहा है कि आपको डाउट है, ठीक है, आपको डाउट है, आप इसको बाद में करोगे, तो आप इसको यहाँ पर मार्क फॉर रिव्यू करके और आगे नेक्स्ट पे चले जाओ, ठीक है, अगर आपको डाउट है तो। अब मेरे को डाउट नहीं, मैं श्योर हूँ कि भाई सेक्शन में आंसर जो है इसका ए है वो, तो मैंने इसको सेव कर दिया और मैं नेक्स्ट पे चला गया। तो आपका जो आंसर है वो यहाँ पर, यहाँ पर देखो सेव हो गया। अब उसके बाद दूसरे क्वेश्चन पे हम गए। दूसरा क्वेश्चन में मुझे लगता है कि भाई नहीं, मुझे नहीं पता, इसको मैं मार्क फॉर रिव्यू करके अगले पे चला गया, नेक्स्ट पे चला गया। तो यहाँ पर जो आपने मार्क फॉर रिव्यू करा है वो यहाँ पर मार्क में आ जाएगा। यहाँ पर ये जो पर्पल कलर है मार्क्ड आ गया, मतलब इसको आप बाद में कर सकते हो। उसके बाद फिर मैं थर्ड क्वेश्चन पे गया। थर्ड में मैंने मान लो ऑप्शन डाल दिया बी। तो अब मेरे को लग रहा है कि नहीं, मेरा ये ऑप्शन मेरे को चेंज करना है, चेंज करना है तो मैं ऐसे भी चेंज कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ क्लियर रिस्पॉन्स पे क्या आएगा, क्लियर पे आपका रिस्पॉन्स पूरा क्लियर हो गया, ठीक है। अब मेरे को लग रहा है कि भाई नहीं, इसका आंसर सी था, मैंने सी पे क्लिक किया, सेव नेक्स्ट पे चला गया, फोर्थ पे गया, डी क्लिक कर दिया। अभी मैं रैंडमली क्लिक कर लेता हूँ, बस जो जो आंसर मैं करता जा रहा हूँ वो यहाँ पर देखो आते जा रहे हैं, वो वहाँ पर क्लिक होते जा रहे हैं। जिसको मैं रिव्यू कर रहा हूँ वो रिव्यू आ गया। फिर मैं नेक्स्ट पे गया, यहाँ पर ये आ गया, ठीक है, इधर ये आ गया और इधर ये आ गया, और ये फिर लास्ट क्वेश्चन आया ये, ठीक है, यहाँ पर आया। तो अभी कह रहा है कि you have reach the last question of the exam, do you want to the go to the first question. क्या फर्स्ट क्वेश्चन पे जाना चाहते हो? तो अगर मैं यस करूँगा तो मैं फर्स्ट क्वेश्चन पे वापस चला जाऊँगा, ठीक है। अब जो रिव्यू वाला क्वेश्चन था मैं उस पर रिव्यू पे क्लिक करता हूँ। मैं सेकंड क्वेश्चन पे गया, जो मैंने रिव्यू के लिए छोड़ा हुआ था उस पर मैंने अब क्लिक करा, क्लिक करके मैंने चलो सेव पे चला गया। उसके बाद मैं सिक्स पे गया, इसको भी मैंने क्लिक कर दिया, भाई अब आंसर तो मेरे को देने ही देना है यहाँ पर। तो ये सारा कुछ हो गया। आपको लग रहा है कि भाई टेस्ट आपका फाइनल हो गया, अब यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। अब सबमिट करोगे, दस क्वेश्चन थे, दस के दस आपने आंसर किए, तो अब यहाँ पर हमने सबमिट किया। अब सबमिट करने के बाद आपको आपका जो रिजल्ट है ना वो पूरा शो कर देगा कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी थी। अब हमने तुक्के मारे थे, देखते हैं तुक्के कितने ठीक हैं। तो अरे तो स्कोर आ गया माइनस फोर। तो हमने अटेम्प्ट किए थे दस के दस, एक्यूरेसी टेन परसेंट है, ठीक है। और टाइम जो टाइम तो खैर क्या इसमें लगना है, हमने तो बस तुक्के मारे थे। तो यहाँ पर देखो आपके पास ये जो बाकी और लोगों ने जो अटेम्प्ट किया ना उन सब का स्कोर भी आपको दिखाई दे रहा है। तो आपका स्कोर आपको दिखाई दे जाएगा कि भाई आपने क्या करा है क्या नहीं करा है। सिर्फ एक मेरे पास करेक्ट आंसर था, एक करेक्ट आंसर था, कौन सा नंबर नाइन, नहीं नाइन इनकरेक्ट है और एक करेक्ट है। तो करेक्ट मैंने कौन सा दिया था अब मुझे ही नहीं पता कि करेक्ट मैंने कौन सा दिया था। तो यहाँ पर करेक्ट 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 करेक्ट, अभी उसमें जाएंगे हम ना, सॉल्यूशंस में जाएंगे, वहाँ पता लग जाएगा करेक्ट मेरा कौन सा था, ठीक है। यहाँ पर होना तो चाहिए, मुझे भी मिल नहीं रहा। अब यहाँ पर देखो आपकी जो वीकनेस और स्ट्रेंथ है वो यहाँ पर भी शो करेगा। माइक्रो इकोनॉमिक्स का आपने एक भी करेक्ट नहीं दिया, ठीक है, ये आपकी मतलब वीकनेस है। One two three four five six seven eight, आठ क्वेश्चन थे माइक्रो इकोनॉमिक्स के, वो आपने करेक्ट नहीं दिए। अब आप जाओ वापस, अब आप जाओ इनके सॉल्यूशंस पर, ठीक है। सॉल्यूशन से आपको पता चल जाएगा कि आपने आंसर कहाँ पर रॉन्ग दिया था और क्यों रॉन्ग दिया था, वो भी आपको रीजन पता चल जाएगा, ठीक है। पहले वाला क्वेश्चन आपका इनकरेक्ट था, इसका आपको सॉल्यूशन देखना है, तो यहाँ पर जाके व्यू पे करेंगे तो इसका सॉल्यूशन आपको दिखाई दे जाएगा, करेक्ट ऑप्शन इसका थ्री था, ठीक है। इस तरह से आप जो जो यहाँ पर देखेंगे आपको सबके आंसर आपके पता चल जाएंगे भाई कौन सा आपका ठीक था कौन सा आपका गलत था। क्वेश्चन नंबर वन हो गया। क्वेश्चन नंबर टू पे आप जाएंगे, ये भी इनकरेक्ट था, ठीक है। जो टेंथ आंसर है ना वो हमारा करेक्ट था, जो टेंथ आंसर था जो ग्रीन हो गया वो करेक्ट था, जो इनकरेक्ट थे ना वो सारे हमारे रेड कलर में आ गए। तो हमारे पास एक करेक्ट आंसर हमने दिया। तो इस तरीके से आपको आपकी परफॉर्मेंस पता चलेगी कि आपने कितना करेक्ट किया कितना नहीं सही किया, और साथ ही आपको ये पता चलेगा कि आपने कितना टाइम लिया, और साथ में टॉपिक वाइज भी आपको पता चलेगा कि कौन सा टॉपिक है जिसमें आप अभी वीक हैं, उसमें आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से टेस्ट सीरीज़ ये बनाई गई है और I hope आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी। अगर आप इसको प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे तो, तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसको चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सी टेस्ट सीरीज़ चाहिए। और जैसे भी और भी हम कोशिश करेंगे इसमें लगातार कंटेंट अपडेट करते रहें ताकि आपको लगातार जो नई चीज़ें जैसे जैसे टेस्ट में आती जाएंगी तो वो नई चीज़ें भी आपको इसमें लगातार मिलती रहेंगी। तो मेरे ख्याल इस इन्फॉर्मेशन के साथ ही इस वीडियो को हम फिनिश करते हैं। Thanks to all of you.